नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं वो बताने वाला हूं जो सभी कर्मचारियों को जरूरत होती है। दोस्तों आज मैं HRMS की बात कर रहा हूं। HRMS पे ये अपना Present address या Permanent address कैसे फीड करते हैं। आपको आपके सुपरवाइजर के पास या आपके डीलिंग क्लर्क के पास जाने की जरूरत नहीं है। आप HRMS पे ऑनलाइन जाकर आपका Present address, आपका Permanent address और आपके फैमिली मेंबर को भी ऐड कर सकते हो। तो उसकी पूरी जानकारी आपको बताऊंगा कि आप ऑन ड्यूटी या ऑफ ड्यूटी हो, आप 10 मिनट में इस समस्या को सोल्व कर सकते हो। दोस्तों आप सभी से निवेदन है कि इस YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए जिससे कि आगे का वीडियो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों चलते हैं हम स्क्रीन पर।
दोस्तों HRMS की ऑनलाइन मेरी स्वयं की आईडी पर आ चुके हैं, डैशबोर्ड पर आ चुके हैं। दोस्तों आज हमारा वीडियो बनाने का खास मकसद ये था कि बहुत सारे उनके कमेंट आ रहे थे कि मेरा ट्रांसफ़र फॉर्म सबमिट नहीं हो रहा है, तो आज उसके बारे में मैं पूरी चर्चा करूंगा। उससे पहले दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मतलब है कि Present address और Permanent address कैसे भरे ऑनलाइन, आप ऑन ड्यूटी या ऑफ ड्यूटी बैठे बैठे 10 मिनट में भर सकते हो। दोस्तों उससे पहले जो तीन बिंदु है, तीन बिंदु पर क्लिक करेंगे और आप डेस्कटॉप साइट पर क्लिक करेंगे तो ये मोबाइल आपका कंप्यूटर की तरह बन गया। जरूरी नहीं कि आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर हो, परंतु एंड्रॉयड मोबाइल ही कंप्यूटर हो गया। मैं ये एंड्रॉयड मोबाइल पर ही ये वीडियो बना रहा हूँ जो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। दोस्तों एरो के निशान पर हम क्लिक करेंगे, उसके बाद में दोस्तों नीचे आ गया I R H R M S E W S V three point को क्लिक करेंगे। उसके बाद में दोस्तों आपको नीचे दिख रहा होगा view edit my details, view edit my detail पर क्लिक करेंगे। थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो सकता है परंतु बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखे। दोस्तों इसमें आ गया बेसिक इन्फॉर्मेशन फैमिली, तो बेसिक इन्फॉर्मेशन अगर आपको भरनी है तो बेसिक इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे। फैमिली डिटेल मतलब फैमिली मेंबर अतिरिक्त जोड़ना है, एडिट करना है तो फैमिली पर क्लिक करेंगे ऑप्शन पर। अगर आपको Present address या Permanent address भरना है तो आप कम्युनिकेशन इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों मैं आपको जानकारी दे दूं कि आप ज़रूर नहीं नहीं कि आपके पास कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, परंतु आपके पास ज़रूर एक एंड्रॉयड मोबाइल होगा। ऑन ड्यूटी ऑफ ड्यूटी तुरंत आप 10 मिनट में ये वीडियो आप बैठे बैठे बिल्कुल ऑनलाइन HRMS पर। अगर दोस्तों ये दोनों Present address या Permanent address दोनों में से दोनों नहीं है, एक होना है, जब भी नहीं चलेगा। ट्रांसफ़र फॉर्म आकर भरते हो तो आपका ट्रांसफर फॉर्म सबमिट नहीं होगा बिना एड्रेस के। Permanent भी एड्रेस होना चाहिए और Present address भी होना चाहिए, दोनों एड्रेस होना ज़रूरी है जब भी आपका ट्रांसफ़र फॉर्म सबमिट होगा। तो हम रीजन में लिखेंगे। दोस्तों मैं ये मोबाइल पर ही बना रहा हूँ वीडियो और आपको दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों रीजन में आपको देना है एडिटिंग एड्रेस।
उसके बाद में आप नीचे जा सकते हो, ये जो है इसके अंदर तो आप भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और नीचे चलते हैं दोस्तों Permanent address, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपका ट्रांसफर फॉर्म क्यों फ्लिप नहीं हो रहा है, क्योंकि आपका Permanent address में कुछ नहीं है, Present address कुछ नहीं, दोनों एड्रेस भरा होना ज़रूरी है जब जाकर आपका ट्रांसफर फॉर्म सबमिट होगा। दोस्तों मान लीजिए मैंने Present address मेरा मतलब मेरा Permanent address सही है, Present address नहीं है, तो Present address में ये बॉक्स है जो खाली जगह, ये बॉक्स को क्लिक करेंगे। उसके बाद में जहाँ पर आप नौकरी करते हो, जहाँ पर आपका हेड क्वार्टर है, जहाँ पर आपका, अ, रहते हो, वहाँ पर नौकरी करते हो, आपके हेड क्वार्टर है, वहाँ का ही भरना है दोस्तों। और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स में क्या डालना है वो भी मैं बताऊंगा। बिना सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के ये आपका सबमिट नहीं होगा। तो विलेज जैसे भरना है तो दोस्तों ये एड्रेस में लाइन में मैंने निंगाला भर दिया है, क्योंकि मैं यहाँ रहता हूँ, मेरा हेड क्वार्टर यहाँ है और ये बॉक्स ज़रूर हो। उसके बाद में दोस्तों मान लीजिए मेरी सिटी गलत है या फिर इसमें से कोई भी गलत है तो वो सही कर सकते हो, या पूरे ही एड्रेस नहीं है तो पिन कोड नंबर नहीं है, स्टेट नहीं है, डिस्ट्रिक्ट नहीं है, सिटी नहीं है, तो ये सब भरना है। अगर गलत है तो वो भी सुधार करके भरना है बिल्कुल। जैसे मान लीजिए मेरी सिटी ये अमराला है, ये पतला पता नहीं क्या है, ये मेरे को पता नहीं, ये गलत है, तो मान लीजिए मैं इसमें जाऊंगा, बॉक्स को क्लिक करूंगा और इसको मैं हटा दूंगा बिल्कुल। ये मैंने हटा दिया। अब मैं सिटी एड्रेस लिख रहा हूँ, जैसे सिटी एड्रेस मेरा, ठीक है दोस्तों, ये जैसे मैंने भर दिया। उसके बाद में दोस्तों ये जो भी मैंने भरा है, मेरा जो परम, ये Present address है जहाँ पर मैं नौकरी करता हूँ, मेरा हेड क्वार्टर है, और वहाँ का ही आपको जैसे आपका आइडेंटिटी कार्ड हो तो उसमें ज़रूर लिखा रहता है आपका। जैसे मान लीजिए आपकी पोस्टिंग लेटर दी होती तो उसमें भी लिखा रहता है, तो आप उस पर यहाँ पर जाएंगे तो आपका आइडेंटिटी कार्ड है, आप वो भी भर सकते हो सपोर्टिंग प्रूफ के लिए। तो यहाँ पर चॉइस फाइल में जाएंगे और फाइल पे जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आएंगे डॉक्यूमेंट्स में। डॉक्यूमेंट्स के बाद में 500 के बी से कम फाइल होनी चाहिए जब ये लेगा। मान लीजिए 122 के बी की फाइल है तो ये मैंने सबमिट कर दिया और ये अपलोड हो गया। तो देखो दोस्तों ये अपलोड हो गया है 100% सक्सेसफुल। अब इसको हम व्यू फाइल पे जा, जाएंगे तो पूरी फाइल खोल के देख सकते हैं। इसके बाद में हमारा पूरा जो गलत था वो भर दिया, जो नहीं था वो भी भर दिया। उसके बाद में इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद हम सबमिट करेंगे। तो दोस्तों same field invalid kindly check and submitting, मतलब कुछ रह गया है तो उसको भी भरना बाकी है। तो मेरा रह गया है, देखो ओटीपी मोबाइल नंबर, मतलब आप ओटीपी किस पे लोगे, तो ये मेरे को क्लिक करना है इस पर और पर्सनल दबाना है पर्सनली। उसके बाद में आप सबमिट फिर कर सकते हो। तो यहाँ पर यस है, उसके बाद में ओटीपी नंबर आएगा आपका, ओटीपी नंबर यहाँ पर डालना है, उसके बाद सबमिट करना है। फिर भी कुछ गलतियाँ हो गई हो या रह गया हो तो आप यहाँ पर क्लोज पे कर सकते हो।
तो दोस्तों मैंने रिसेंट ओटीपी क्लिक कर दिया है, मेरा ओटीपी आता है तो मैं ओटीपी दाब दूंगा। ऐसे मेरा HRMS का ओटीपी आया हुआ है। तो दोस्तों ये मेरा ओटीपी नंबर आया है छियासठ एक सौ दस। अब अगर मान लीजिए मेरे को धोखा है या कुछ महसूस ऐसा हो कि कुछ गलतियाँ तो नहीं की, तो आप क्लोज कर सकते हो, और अगर कुछ गलतियाँ नहीं तो आप सबमिट भी कर सकते हो। तो आप इस पर सबमिट कर सकते हो दोस्तों। जैसे मान लीजिए मैं सबमिट कर रहा हूँ तो उसी तरह से आप कर सकते हो, जैसे मैंने ये सबमिट कर दिया तो ये मेरा हो गया दोस्तों। आप यहाँ पर जाकर देख सकते हो कि दोस्तों मैंने यहाँ एड्रेस लाइन निंगाला लिखा है, पिन कोड यही है, उसके बाद में सिटी निंगाला लिखा है दोस्तों। तो ये बिल्कुल सबमिट हो गया है। तो इस तरह से आपको ये एड्रेस भरना है, अगर गलती हो नहीं तो आपका ये जो भी है ट्रांसफ़र फॉर्म सबमिट नहीं होगा।